अपनी बेश आती है। बिछड़ने वाले मैं बिछड़ क्यों जाता नहीं? तूने यारा।
दोस्तों, आज के इस वीडियो में बिल्कुल न्यू सॉन्ग के साथ फुल स्क्रीन स्टेटस एडिटिंग करना सिखाने वाला हूँ। एक साइड में फ़ोटो होगा और बीच में वीडियो प्ले होगी और नीचे लायरिक्स होगी। अभी आपने देखा होगा प्रीव्यू में। तो इस तरीके से आप स्टेटस कैसे बनाएंगे मैं आपको कंप्लीट सिखाने वाला हूं। तो बिना वीडियो को स्किप किए कंप्लीट ज़रूर से देखना। अगर आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में अलाइट मोशन एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। इस तरह का पेज आने के बाद यहाँ पर मैं आपको बीट मार्क का जो प्रोजेक्ट है वो दे दूंगा, यानी कि कहाँ कहाँ पर आपको लायरिक्स की कौन कौन सी लाइन कहाँ से कहाँ तक डालनी है। तो उस प्रोजेक्ट में मैंने ऑलरेडी सारी बीट लगा रखी है ताकि आपको आसानी होगी स्टेटस को बनाने में। तो आपको क्या करना है, सिंपल से डायरेक्ट उस प्रोजेक्ट को यहाँ पर ओपन कर लेना है। प्रोजेक्ट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे आप ऑल मटेरियल जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करेंगे तो मोबाइल के किसी भी एक ब्राउजर में ओपन हो जाएंगे। उसके बाद आपके सामने एक आर्टिकल ओपन होगा। उस आर्टिकल के अंदर आपको स्लाइड करना है, आपको लिंक मिल जाएगा, आप क्लिक करके डायरेक्ट उसको ऐड कर सकते हैं प्रोजेक्ट को अपने अलाइट मोशन एप्लीकेशन के अंदर। मैं आपको एक्सएमएल प्रोजेक्ट भी दे दूंगा। नीचे नीचे आप स्लाइड करेंगे तो ऑल मटेरियल डाउनलोड लिंक का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो उसके बाद ऑल मटेरियल के अंदर आप सारा कुछ डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि photo, video, template, PNG image, song और जो एक्सएमएल प्रोजेक्ट है सारे आपको उसी ऑल मटेरियल में मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको उस प्रोजेक्ट को डायरेक्ट ओपन कर लेना है। प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक करना है, उस प्रोजेक्ट को यहाँ से डायरेक्ट ओपन कर लेना है कुछ इस तरीके से। यहाँ पर आपको कहाँ कहाँ पर लायरिक्स लगानी है यहाँ पर आपको पता चल जाएगा, रेड लाइन लगी हुई है तो आपको आसानी होगी यहाँ पर लायरिक्स डालने में। जहाँ पर मैं आपको ऑल मटेरियल देने वाला हूँ उसी आर्टिकल के सबसे नीचे आपको गाने की पूरी लायरिक्स मिल जाएगी, आपको वहाँ से कॉपी कर लेना है। मैंने पूरी गाने की जो लायरिक्स है उसको कॉपी करने के बाद नोटपैड एप्लीकेशन के अंदर पेस्ट कर रखा है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो यकीन मानिए आप काफ़ी आसान तरीके से इस स्टेटस को बनाना सीख जाएंगे। पहली लाइन है ये मेरी अपनी, इस लाइन को मैंने यहाँ से कॉपी किया और उसके बाद आपको वापस आना है। इसमें आपको क्या करना है, प्लस पे क्लिक करना है और मीडिया पे क्लिक करना है। पहले आपको उस फोटो को ऐड कर लेना है, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि आगे आपको क्या करना है। तो प्लस पर क्लिक करके फ़ोटो ऐड हो जाएगा। थ्री लाइन पर क्लिक करके आपको उसको फिल कॉम्पोजिशन एरिया कर लेना है।
उसके बाद फोटो पर क्लिक करना है, बिल्कुल लास्ट में जाना है। जस्ट आपको यहाँ पर क्लिक करके आगे आ जाना है, तो यहाँ पर आपका फ़ोटो ऐड हो जाएगा। अब आपको गाने की लाइरिक्स डालनी होगी, तो प्लस पर क्लिक करना है, टेक्स्ट पर क्लिक करना है, जो लाइन आ रही है आप उसको यहाँ पर पेस्ट करेंगे। उसके बाद इसको बिल्कुल मिडल में ले लेंगे, रोबोट रेगुलर पर क्लिक करेंगे, ये वाला फ़ॉन्ट सेलेक्ट करेंगे जो कि आपको उसी ऑल मटेरियल में मिल जाएगा। आप क्लिक करके डाउनलोड कर लेना। कलर पर क्लिक करेंगे और ब्लैक कलर को सिलेक्ट करके राइट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ से इसकी साइज़ को हल्की से इंक्रीज करके राइट पर आप क्लिक करेंगे। मूव एंड ट्रांसफर पर क्लिक करना है, लाइरिक्स को आप इस तरीके से रोटेट करेंगे माइनस नाइन्टी डिग्री। उसके बाद लाइरिक्स को आप यहाँ पर पकड़कर यहाँ पर लेकर आ जाएंगे। यहाँ से इसको जूम कर लेंगे, इतना काफ़ी है। और परफेक्ट आपको इसी जगह पर इसको सेट कर देना है लाइरिक्स को। ऊपर हम वीडियो को ऐड करेंगे। उसके बाद आगे आना है, यहाँ पर अगले पॉइंट पर जाना है। साइज़ ज़्यादा है, आप इसको यहाँ से कम कर लेंगे। अब आपको करना क्या है, इसके अंदर आपको इफेक्ट ऐड करनी होगी। तो इफेक्ट का प्रोजेक्ट मैं आपको दे दूंगा, बट दो इफेक्ट आपको अलग से ऐड करनी होगी, तो वो मैं आपको ऐड करना बताऊंगा। एक्स वाली लाइन पर क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करना है, ऐड इफेक्ट पर आपको क्लिक करना है, ब्लर पर क्लिक करना है, मोशन ब्लर इफेक्ट को आपको सिलेक्ट करना है, स्टैंडर्ड सेटिंग पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर इन सभी को आपको ऑन कर देना है। उसके बाद आपको वापस ऐड इफेक्ट पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको नीचे स्लाइड करना है, ओपासिटी विजिबिलिटी इस पर आपको क्लिक करना है। ये आपको इफेक्ट मिल जाएगी फोर नंबर पर, फेड इन फेड आउट, इस वाले इफेक्ट को सिलेक्ट करेंगे, स्टैंडर्ड सेटिंग पर क्लिक करके उसके बाद आपको आगे आ जाना है। तो इस तरीके से यहाँ पर आपकी लाइरिक्स आएगी। उसके बाद दो इफेक्ट आपको और ऐड करनी होगी, तो उसका प्रोजेक्ट मैं आपको दे दूंगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसी ऑल मटेरियल के अंदर लिंक मिल जाएगा, आपको क्लिक करके उसको ऐड कर लेना है। उसके बाद ओपन करना है। आपको उस टेक्स्ट इफेक्ट वाले प्रोजेक्ट में जाना है, आप ऐड कर लेंगे क्लिक करके, जो कि कुछ आपको इस तरीके से मिल जाएगा। ऊपर वाला लाइन पर क्लिक करना है, इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करके कॉपी इफेक्ट कर लेना। उसके बाद वापस आपको उस प्रोजेक्ट में आ जाना है जिसको अभी आप बना रहे हैं। लाइरिक्स लाइन पर क्लिक करना, इफेक्ट पर क्लिक करना, थ्री लाइन पर क्लिक करके पेस्ट इफेक्ट कर देना है। तो इस तरीके से आपकी लाइरिक्स यहाँ पर आएगी, जो कि आप देख सकते हैं। इस लाइन पे आपको क्लिक करना है, बीच में क्लिक करना है, यहाँ से आपको कॉपी लेयर कर लेना है, इस पॉइंट पर जाना है। अब आपको उस लाइन को पेस्ट करना है, बीच में क्लिक करके पेस्ट लेयर कर लेंगे। यहाँ पर क्लिक करके अगले पॉइंट पर चले जाएंगे। इस लाइन की साइज आपको यहाँ तक रखनी होगी, तो इस लाइन पर आपको क्लिक करना है, स्पीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, जस्ट आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, तो इसकी साइज उतनी हो जाएगी। अब आपको जाना है नोटपैड एप्लीकेशन के अंदर, जो लाइन आ रही है आपको उसको कॉपी करना है, वापस आना है अलाइट मोशन में, जो दूसरी लाइन है इस पर आप क्लिक करेंगे, नीचे आप एडिट टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, इस लाइन को यहाँ से रिमूव कर देंगे। जो लाइन आ रही है आप उसको यहाँ पर पेस्ट करेंगे, इसके जो भी आगे वाला शब्द है आप इसको इस तरीके से बड़ा लिख लेंगे। उसके बाद आपको राइट पर क्लिक कर देना है, यहाँ पर आपकी लाइरिक्स सही तरीके से आ जाएगी। आगे आपको बीच में क्लिक करना है और पेस्ट क्लियर करना है, वापस यहाँ पर क्लिक करके अगले पॉइंट पर जाएंगे, बीच में क्लिक करेंगे, स्पीड वाले ऑप्शन से जस्ट आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, इसकी साइज उतनी हो जाएगी। अब आप जाएंगे वापस नोटपैड एप्लीकेशन के अंदर, जो लाइन आ रही है आप उसको यहाँ से कॉपी करेंगे, वापस आएंगे यहाँ पर अलाइट मोशन में, इस तीसरी वाली लाइन पर आपको क्लिक करना है, एडिट टेक्स्ट पर क्लिक करना है और इसको आप यहाँ से रिमूव कर देंगे, उसको यहाँ पर पेस्ट करेंगे। यहाँ पर जो भी आगे वाला शब्द है आप इसको इस तरीके से बड़ा लिख लेंगे। मैं इसको यहाँ से बड़ा लिख लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर राइट पर क्लिक कर देना, तो आपकी लाइरिक्स इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगी। तो आपको इसी तरीके से सेम पूरी लाइरिक्स को स्टेप बाय स्टेप डाल देना है। मैं फटाफट पूरी लाइरिक्स को डाल देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर मैंने सारी लाइरिक्स को डाल दिया है स्टेप बाय स्टेप, आपको भी आसानी से डाल देना। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर एक पीएनजी फ्रेम ऐड करनी होगी। तो इसके लिए मैं आपको पीएनजी फ्रेम दे दूंगा, आपको डाउनलोड कर लेना है ऑल मटेरियल से। प्लस पर क्लिक करना है, मीडिया पर क्लिक करना है, उस पीएनजी फ्रेम को आपको ऐड कर लेना है। सबसे पहले जो वीडियो क्लिप मैंने यूज की है वो वीडियो क्लिप आपको दे दूंगा। अगर आप मेरे अलावा दूसरा स्टेटस बना रहे हैं, यानी कि दूसरे गाने के साथ स्टेटस को बना रहे हैं, तो आपको अपने हिसाब से उसको, अ, मतलब वीडियो को ले लेना है। यूट्यूब से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरह की पीएनजी इमेज मिल जाएगी। उसके बाद आपको प्लस पे क्लिक करना है, इमेज आपकी यहाँ पर ऐड हो जाएगी। मूव एंड ट्रांसफर से आप इसको रोटेट कर लेंगे माइनस नाइन्टी डिग्री। उसके बाद आप इसको साइज तरीके से यहाँ पर सेट करेंगे। अगर ज़्यादा बड़ी है तो आप इसको यहाँ से जूम आउट करके परफेक्ट तरीके से सेट कर देंगे। अब हमको इसमें एक वीडियो क्लिप ऐड करना होगा। तो पहले इस पीएनजी इमेज पर आपको क्लिक करना है, बिल्कुल लास्ट में जाना है। उसके बाद जस्ट, जस्ट आपको यहाँ पर क्लिक करके आगे आ जाना है। तो इसकी साइज़ उतनी हो जाएगी जितनी हमारे स्टेटस की है। आपको आगे आना है, प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है, उस वीडियो क्लिप को आपको यहाँ पर ऐड कर लेना है, जो कि मैं कुछ आपको इस तरीके से दे दूंगा। वीडियो क्लिप को ऐड करने के बाद आपको क्या करना है, इस वीडियो के अंदर आपको ऑलरेडी एक गाना मिलेगा, तो गाने को आपको उसको पहले से यहाँ से बंद कर देना है, क्योंकि गाना ऑलरेडी हमने ऐड कर रखा है। इसकी आवाज़ को आप यहाँ से बंद कर सकते हैं। आपको इस गाने की आवाज़ को बंद करने के बाद आपको इफेक्ट पर क्लिक करना है, ऐड इफेक्ट पर क्लिक करना है, थ्री डी पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको फ्लिप लेयर ये वाले इफेक्ट को सिलेक्ट करना है, स्टैंडर्ड सेटिंग पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे स्लाइड करना है, क्रॉप वाले ऑप्शन से क्लिक करना है। इसको आप यहाँ पर इस तरीके से कम कर लेंगे तो यहाँ पर ये वीडियो क्रॉप हो जाएगा। जो ब्लैक स्क्रीन आ रही है ना, आप इसको इस तरीके से क्रॉप कर लेंगे। ठीक है, क्रॉप करने के बाद आपको आगे आना है, ऐड इफेक्ट पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको कलर एंड लाइट पर क्लिक करना है, ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट ये वाले इफेक्ट को सिलेक्ट करना है, स्टैंडर्ड सेटिंग पर आपको क्लिक करना है। वीडियो में से थोड़ा सा ब्राइटनेस कम है तो हल्का सा आप इसको इंक्रीज कर देंगे। उसके बाद आप क्लोज करके आगे आएंगे, वीडियो पर क्लिक करना है, मूव एंड ट्रांसफर पर क्लिक करना है, आप इसको रोटेट करेंगे 90 डिग्री माइनस नाइन्टी डिग्री कर लेंगे वीडियो को। और जो पीएनजी इमेज हमने सेट की, जस्ट आप इस वीडियो क्लिप को इसके ऊपर यहाँ पर लेकर आएंगे कुछ इस तरीके से। उसके बाद आपको आगे आना है, ये वीडियो क्लिप आपको मिलेगी एक से एक मिनट की, तो जितना हमारा स्टेटस है ना उतना ही हमें इस वीडियो क्लिप की साइज़ को रखना है। तो आपको लास्ट में जाके देख लेना है कि आपका स्टेटस कहाँ तक है। हमारा स्टेटस यहाँ पर 27 सेकंड 28 सेकंड तक है और वीडियो क्लिप ज़्यादा है तो वीडियो क्लिप पर आपको क्लिक करना है। पीछे से आप इसको यहाँ से रिमूव करके आगे आ जाएंगे। अब आपको करना क्या है, इस वीडियो क्लिप को पकड़कर आप इस पीएनजी इमेज के नीचे ले लेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, इस वीडियो को पीएनजी इमेज को दोनों को सिलेक्ट करना है, बीच में क्लिक कर देंगे तो यहाँ से वीडियो रिमूव हो जाएगा और जो पीएनजी इमेज है उसका कलर हट जाएगा और जो पीएनजी इमेज के अंदर हमारी वीडियो ऐड हो जाएगी। आपको ग्रुप बन जाएगा, यहाँ पर ग्रुप पर क्लिक करना है, एडिट ग्रुप पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से आप वीडियो पर क्लिक करके यहाँ से आप वीडियो को परफेक्ट तरीके से सेट कर सकते हैं। वीडियो को अगर आप जूम आउट करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। वीडियो को जिस तरीके से आप सेट करना चाहते हैं पूरा सब कुछ आप यहाँ से पूरा सेट कर सकते हैं। तो यहाँ से इस वीडियो को मैंने परफेक्ट तरीके से सेट कर लिया। उसके बाद आगे आएंगे, ऊपर न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारी वीडियो सही तरीके से ऐड हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल सही तरीके से ऐड हो चुकी है। लायरिक्स हमने डाल दिए। हमारा स्टेटस यहाँ पर कंप्लीट है। अगर आप अपनी वाटरमार्क कुछ ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं। आपको क्या करना है, प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है। टोटल मैं आपको दो टेम्पलेट देने वाला हूँ, तो व्यू पे आपको क्लिक करना है। सबसे पहले आपको इस तरह का टेम्पलेट मिल जाएगा, आप उसको सिलेक्ट करने के बाद प्लस पे क्लिक करेंगे, टेम्पलेट आपका ऐड हो जाएगा। टेम्पलेट पर आपको क्लिक करना है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है, उसके बाद फिल कॉम्पोजिशन एरिया कर लेना है, ब्लेंडिंग एंड ओपासिटी पे क्लिक करना है, लाइटन पर क्लिक करना है और स्क्रीन पर क्लिक कर देना है। ब्लैक कलर यहाँ से रिमूव हो जाएगा। अब आपको लास्ट में जाके देख लेना है कि टेम्पलेट आपका कितना है। तो जितना हमारा स्टेटस है ना उतना ही हमें टेम्पलेट को रख लेना है। ज़्यादा है तो टेम्पलेट को आपको हटा देना है। अट्ठाईस सेकंड तक स्टेटस है तो आप इसको ज़्यादा है तो हटाएंगे। यहाँ पर ग्रुप की जो साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो गई है तो आप इसको यहाँ से कम कर लेंगे। उसके बाद इस टेम्पलेट को भी पीछे से हटा के आगे आ जाएंगे। अब आपको लास्ट एक टेम्पलेट और ऐड करना होगा लाइट इफेक्ट वाला। तो प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है, व्यू ऑल पे क्लिक करना है। वो लाइट इफेक्ट का टेम्पलेट मैं आपको दे दूंगा, तो आप सेलेक्ट करके उसको यहाँ पर ऐड करेंगे। तो नीचे स्लाइड करेंगे आपको वो टेम्पलेट मिल जाएगा। यहाँ पर आपको इस तरह का टेम्पलेट मैं देने वाला हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आपको प्लस पे क्लिक करना है, टेम्पलेट आपका यहाँ पर ऐड हो जाएगा। उसके बाद टेम्पलेट पर क्लिक करना है, थ्री लाइन पर क्लिक करना है और फिल कॉम्पोजिशन एरिया कर लेना है। ब्लेंडिंग एंड ओपासिटी पर क्लिक करना है, लाइटन पर क्लिक करना है और स्क्रीन पर क्लिक कर देना है। इसकी ओपासिटी को आप फिफ्टी रख लेंगे, फिफ्टी परसेंट। उसके बाद आपको यहाँ से आगे आ जाना है, लास्ट में जाना है, देख लेना कि आपका टेम्पलेट कितना है। तो हमें इतना ही चाहिए अट्ठाईस सेकंड तक, ज़्यादा है तो पीछे से आप इसको हटा देंगे। आपका पूरा स्टेटस यहाँ पर कंप्लीट बन चुका है। इसको सेव करने के लिए सेटिंग के पास वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, वीडियो को सिलेक्ट करना है, नीचे आपको एक्सपोर्ट पर क्लिक कर देना है।